आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि state counselling का अभी जो स्टार्ट होने वाला है, इसके बेसिक्स जो इन्फॉर्मेशन है सभी के डॉक्यूमेंट्स के रिक्वायरमेंट क्या है, कौन कौन से सिटीज़ में बनने वाले हैं, इस सभी डिटेल्स हम आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो देखिए कि state counselling का जो अभी जो स्टार्ट होने वाला है, ये कौन कौन से कॉलेजेस के लिए है या फिर इसका प्रोसेस कैसे है। तो पहले आप देख सकते हो कि प्रोसेस ऑफ ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है, यानी इसका जो प्रोसेस है कैसे स्टार्ट होगा। पहले जो है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होगा स्टार्ट, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है, then online आपको पेमेंट करना है, then document upload करने हैं जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए और कलर यानी कलर उसके प्रिंट होने चाहिए। याद रखिए आगे भी उन्होंने ब्रोशर में दिया है कि रजिस्ट्रेशन करना है, then payment करना है, then document uploading का प्रोसेस है, ये स्कैन डॉक्यूमेंट्स ओरिजिनल होने चाहिए और कलर होने चाहिए। Then कौन कौन से यानी कोर्सेज़ के लिए सब प्रोसीजर अभी चल रहा है counselling का, तो MD, MS and PG diploma भी है, याद रखिए ये सबसे इम्पोर्टेंट है कि PG diploma भी इसी में है, कि डिप्लोमा के कोर्सेज जो है इनका भी counselling इसी में चलेगा। MD MS तो ठीक है मैं बता रहा था जनरली, लेकिन डिप्लोमा का भी इसी में होने वाला है, ठीक है। इसके बाद कौन कौन से कॉलेजेस के लिए सब होने वाला है, तो ये नेक्स्ट पॉइंट है कि कॉलेज वाला, कि गवर्नमेंट एडेड, अनएडेड यानी प्राइवेट एंड माइनॉरिटी इंस्टीट्यूट्स। तो याद रखिए गवर्नमेंट तो हमें पता होता है कि गवर्नमेंट एडेड भी पता है, then unaided यानी प्राइवेट कॉलेज, और माइनॉरिटी इंस्टीट्यूट्स का मतलब क्या होता है कि जैसे फॉर एग्जांपल समझ लीजिए कोई कोई कॉलेज में ऐसे होता है कि जहाँ पे फॉर एग्जांपल मित्तल कॉलेज है मुंबई का, तो इसमें हिंदी माइनॉरिटी होता है कि हिंदी लोगों के लिए सीट्स रिजर्व होता है। या फिर सोलापुर का अगर आप कॉलेज देखोगे तो सोलापुर के कॉलेज में जैन माइनॉरिटी यानी जैन लोगों के लिए सीट्स रिजर्व है, तो ये माइनॉरिटी इंस्टीट्यूट्स होते हैं। तो ये सोलापुर में जैन का या फिर मित्तल कॉलेज में हिंदी माइनॉरिटी है, ऐसे सीट्स कुछ रिजर्व है, तो ये भी इंस्टीट्यूट्स का जो राउंड है इसी में होने वाला है। तो इसके लिए उन्होंने लिखा कि माइनॉरिटी इंस्टीट्यूट्स तो चार है, गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट एडेड है, अनएडेड है, प्राइवेट है और माइनॉरिटी इंस्टीट्यूट्स का भी सब जो सीट्स रहेगा तो इसी राउंड से यानी इसी counselling से पूरा फिल होने वाला है। इसके बाद नेक्स्ट होता है कि एक बेसिक सवाल सबका होता है कि ये कौन से वेबसाइट से होगा। तो अभी जो पुराना वाला AACCC वाला वेबसाइट है वो यहाँ पे नहीं होगा। ये जो वेबसाइट होता है यहाँ पे मैंने क्लियरली लिखा, देखो mahacet.org, ये वेबसाइट है उनका, ये होम पेज है। तो ये उनका वेबसाइट है mahacet.org और ये उनका होम पेज है। बेसिक पॉइंट याद रखें कि कभी कभी हमें ये भी पता नहीं रहता कि उनका वेबसाइट कौन सा है, तो mahacet.org है। और यहाँ पे भी आप देख सकते हो उनका ये भी है, ये जो एड्रेस लिखा है। अगर कभी कभी ऐसा होता है कि आपको छोटी छोटी चीज़ों के लिए अगर कभी उनके पास जाना भी पड़े, समझ लीजिए कभी होता है ऐसा कि बीच में एक दो बार ऐसा हुआ था कि किसी को फिजिकली उनके ऑफिस में जाना पड़े, तो ये मुंबई में फोर्ट एरिया में होता है, याद रखिए ये फोर्ट एरिया में इनका ऑफिस है, यानी ये CATCL वालों का, ठीक है। तो ये थोड़ी बेसिक चीज़ें हैं जो आपको पता होनी चाहिए। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है कि गवर्नमेंट के जो सीट्स होते हैं इनका डिस्ट्रीब्यूशन कैसे है। तो याद रहे कि यहाँ पे गवर्नमेंट और एडेड दोनों पे लिखा है। देखिए गवर्नमेंट सीट्स और इसके बाद एडेड सीट्स जो है, एडेड कॉलेज। तो इसमें चार प्रकार के कोटा है। एक तो पहला 75% जो स्टूडेंट्स के लिए आता है। देखिए यहाँ पे लिखा है कि स्टूडेंट कैटेगरी ऑन मेरिट, ये 75% है, ठीक है। इसके बाद ऑल इंडिया कोटा कैंडिडेट्स, यानी गवर्नमेंट और एडेड में याद रखिए जितने भी अभी गवर्नमेंट और एडेड में जो ऑल इंडिया कोटा है ये ऑलरेडी सेंट्रल गवर्नमेंट से भर चुके हैं। AACCC का जो साइट है वहाँ से ये सब यानी सीट्स हो चुके हैं, भर चुके हैं। इसलिए उन्होंने लिखा है कि सेंट्रल गवर्नमेंट से ये सब सीट हो चुके हैं ऑल इंडिया कोटा के, गवर्नमेंट के और एडेड के। तो अभी जो है याद रखिए कि ये यहाँ से आप नहीं होगा, ये सब कोटा जो है, ये जो ऑल इंडिया कोटा जो कैंडिडेट्स आते हैं गवर्नमेंट में और एडेड में, ये 15% AACCC के साइड से हो चुके हैं। इसके बाद मेडिकल ऑफिसर जो डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विस के अंडर आते हैं, इनमें ग्रुप ए और ग्रुप बी, इनके लिए 9% रिजर्वेशन होता है। याद रखिए ये मैं क्यों एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि अगर कोई मेडिकल ऑफिसर है तो ये जान सकता है यहाँ से कि मेडिकल ऑफिसर जो डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विस ने ग्रुप ए के हैं या फिर ग्रुप बी के हैं, उनके लिए 9% रिजर्वेशन है इस state counselling में। और एक लास्ट ऐसा होता है कि इन सर्विस मेडिकल पर्सन, पहले ये टीचर के लिए वगैरह रहता था, लेकिन अभी उन्होंने ये जो यहाँ पे कंडीशन दिया है इन सर्विस मेडिकल पर्सन के लिए, वो कैसा है कि जिन्होंने 3 साल काम किया, minimum 3 years regular service under state of Maharashtra as a casualty medical officer या फिर रेसिडेंशियल मेडिकल ऑफिसर ने RMO या फिर CMO जैसे जॉब की है, या फिर पंचकर्म वैद्य या फिर एक्सटेंशन ऑफिसर, ऐसे चार उन्होंने कैटेगरी लिखा है यहाँ पे, casualty medical officer, residential medical officer, panchakarma वैद्य या फिर एक्सटेंशन ऑफिसर। ऐसे लोगों के लिए यहाँ पे 1% रिजर्वेशन। ये किसकी बात चल रही है? तो गवर्नमेंट कॉलेज और गवर्नमेंट एडेड कॉलेज में ऐसे चार प्रकार के सीट्स यहाँ पे यानी उन्होंने डिस्ट्रीब्यूट किए हैं। तो ये हो गया कि गवर्नमेंट और एडेड कॉलेज। इसके बाद प्राइवेट का भी आएगा। देखिए ये प्राइवेट का आगे लिखा आगे की स्लाइड में प्राइवेट का है कि जो अनएडेड कॉलेज है प्राइवेट के, उनके लिए कैसा है, तो स्टूडेंट के लिए 70% है, स्टेट कोटा यानी स्टूडेंट के लिए 70% है। ऑल इंडिया कोटा यानी यहाँ पे याद रखिए ये इंपॉर्टेंट पार्ट है। अभी जो स्टेट का जो काउंसलिंग होगा, जो महाराष्ट्र के स्टूडेंट्स नहीं वो ठीक से सुने यहाँ पे कि जो महाराष्ट्र के स्टूडेंट्स नहीं, समझ लीजिए कोई कर्नाटक से, कोई गुजरात से, कोई MP से, उनको अगर महाराष्ट्र में लेना होगा तो उनके लिए ये कोटा है, ये प्राइवेट का 15% कोटा याद रखिए, वो यहाँ से आ सकते हैं। और इंस्टीट्यूशनल कोटा, पहले जो मैनेजमेंट का सीट रहता था उसके लिए अभी उन्होंने इंस्टीट्यूशनल कोटा वाला ऑप्शन रखा है, वो 15% कोटा। ये किसके बात चल रही है? जो प्राइवेट अनएडेड कॉलेज है। तीन प्रकार के कॉलेज हमने देखे, गवर्नमेंट, एडेड और तीसरा भी है प्राइवेट।
तो गवर्नमेंट एडेड का मैंने यहाँ पे एक्सप्लेन कर दिया है ये वाला स्लाइड, ठीक है। इसमें स्टूडेंट के लिए कितना है, then all India quota से कितना आएगा, मेडिकल ऑफिस से कितना है, इन सर्विस कितना है, ये सब हो चुका है। इसके बाद प्राइवेट का है, प्राइवेट में कितना है, 70% स्टूडेंट के लिए है और ऑल इंडिया कोटा जो महाराष्ट्र से बाहर के स्टूडेंट है उनके लिए 15% है और इंस्टीट्यूशनल कोटा उन्होंने रखा है वो 15% है, याद रखें। इंस्टीट्यूशनल कोटा जनरली लोग इतना प्रीफर नहीं करते क्योंकि बहुत महंगा उसका फीस रहता है, लेकिन इंस्टीट्यूशनल कोटा है जो मैनेजमेंट सीट वाला ऑप्शन पहले रहता था, अभी यहाँ पे इंस्टीट्यूशनल कोटा हो चुका है। इसके बाद नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट हमें पॉइंट देखना है कि वो है कि महाराष्ट्र के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए इस counselling के लिए कितने पैसे उनको भरने हैं और वो रिफंडेबल है कि नॉन रिफंडेबल है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हाईलाइट करके रखा है कि ये जो पॉइंट है कि महाराष्ट्र में अगर आपको counselling करना हो state counselling, तो उसके लिए 3000 फीस है और वो नॉन रिफंडेबल है। याद रखिए, जो state counselling के लिए जो महाराष्ट्र के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए ये फीस है 3000 और वो नॉन रिफंडेबल है। और इसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स है जो हम इस टेबल में एक्सप्लेन करेंगे कि रजिस्ट्रेशन कब करना है, पेमेंट कब करना है या फिर डॉक्यूमेंट अपलोड कब करना है। ये 3-4 इसमें याद रहेगी डेट्स इंपॉर्टेंट। इसमें पहला जो पॉइंट है कि रजिस्ट्रेशन आज से स्टार्ट होगा 5 तारीख से और ऑलमोस्ट ये 9 तारीख तक चलेगा। याद रखिए कि ऑलमोस्ट 4 दिन उन्होंने दिए, 5 तारीख से स्टार्ट होगा, आज से स्टार्ट होगा, 9 तारीख तक, 9 अक्टूबर तक ही चलेगा। इसके बाद पेमेंट का पॉइंट आता है कि पेमेंट 3000 आपको करना है जो नॉन रिफंडेबल है। पेमेंट 5 तारीख से 9 तारीख तक ही आप कर सकते हो, ठीक है। याद रहे कि यहाँ पे एक सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट लिखा है कि विंडो फॉर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन, यानी जो रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस ये 9 तारीख तक ही चलेगा और वो भी रात के 12 बजे तक। याद रखें 9 अक्टूबर इंपॉर्टेंट डेट है कि 9 अक्टूबर के बाद आपको रजिस्ट्रेशन नहीं कर सकते, याद रखें ये लास्ट डेट है, ये इंपॉर्टेंट डेट है। पेमेंट का भी सेम ही है, 9 अक्टूबर का ही लास्ट डेट है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आता है कि जो पब्लिकेशन ऑफ प्रोविजनल लिस्ट, यानी यहाँ पे उन्होंने लिखा याद रखें प्रोविजनल लिस्ट का मतलब क्या होता है कि स्टेट मेरिट लिस्ट, जिन्होंने महाराष्ट्र में याद रखें रजिस्टर किया है, जितने भी स्टूडेंट्स ने किया है उनका लिस्ट लगेगा और उसमें आपका पहला रैंक है, दूसरा, तीसरा, जितने भी रैंक आपके रहेंगे वो यहाँ पे आपको समझेगा 10 तारीख को, ठीक है। इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट डेट आपको याद रखना है जो सभी को जनरली एसी का वेट होता है वो होता है सीट मैट्रिक्स का, कि सीट मैट्रिक्स कैसे है, ये कौन सी डेट पे आएगा, 10 अक्टूबर के लिए। याद रखिए 10 अक्टूबर जो है यहाँ पे आपको सीट मैट्रिक्स समझेगा और इवन ये लिस्ट भी यहीं पे आने वाला है 10 तारीख को, ठीक है। तो ये दो इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि स्टेट मेरिट लिस्ट कब आएगा तो 10 तारीख को आएगा और सीट मैट्रिक्स भी 10 तारीख को ही आने वाला है, ठीक है। इसके बाद आपके पास 2 दिन है चॉइस फिलिंग के लिए, 10 से लेकर 12, याद रहे कि 10 अक्टूबर से लेकर 12 अक्टूबर तक ये दो ही दिन आप, यानी ऑलमोस्ट 3 दिन, 10, 11 और 12 ऐसे ये 3 दिन तक आप चॉइस फिलिंग कर सकते हो, याद रखिए। चॉइस फिलिंग का याद है ये भी इंपॉर्टेंट डेट है, 10 से लेकर 12 तक होता है। और महाराष्ट्र में सबसे एक अलग ही नियम है उनका, ये थोड़ा सा ऑल इंडिया से थोड़ा सा अलग नियम है और ये थोड़ा प्रॉब्लम भी होता है यहाँ पे स्टूडेंट को कि चॉइस फिलिंग महाराष्ट्र में ओनली वन टाइम है। याद रखिए आप पहले राउंड में जो करते हो वही सेकेंड राउंड में, थर्ड राउंड में वही आपका कंटिन्यू होता है, आपको बार बार करना नहीं है। लेकिन ये ऐसा होता है कि चॉइस फिलिंग अगर आपने ठीक से नहीं किया, आपने कुछ उसमें मिस्टेक कर दी है, तो वैसे ही वो मिस्टेक्स हमेशा कंटिन्यू होते हैं। इसलिए हमेशा महाराष्ट्र में अगर आपको चॉइस फिलिंग यानी जो भी प्रेफरेंसेस भरने हैं वो बहुत केयरफुली भरे, because इसके बाद वो चांस नहीं मिलता है। याद रखिए ओनली वन टाइम है चॉइस फिलिंग और same for the subsequent rounds, यानी उसके बाद जितने भी राउंड्स होंगे उसके लिए सेम आपका ये चॉइस फिलिंग वैसे ही रहता है, याद रखिए। ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पे। इसके बाद नेक्स्ट होता है कि यानी जो आपका सिलेक्शन लिस्ट कब आने वाला है, तो 13 को आएगा, याद रखिए। 2-3 पॉइंट मैंने इंपॉर्टेंट बोले कि 9 तारीख रजिस्ट्रेशन का लास्ट डेट है, 10 तारीख को स्टेट मेरिट लिस्ट आएगा, 10 तारीख को सीट मैट्रिक्स आने वाला है, ठीक है। 12 तारीख तक आपको क्या करना है कि चॉइस फिलिंग करना है, 13 को लिस्ट आएगा, यानी आपको कौन सा सब्जेक्ट मिला वगैरह सब कुछ 13 अक्टूबर को समझेगा, ठीक है। और इसके बाद फिजिकल ज्वाइनिंग, यानी आपको कॉलेज कब ज्वाइन करना है, 14 से लेकर 19 तक, याद रखिए। ये वाला डेट इंपॉर्टेंट है कि 14 से लेकर 19 तक आपको ये ज्वाइनिंग का ये इंपॉर्टेंट डेट है कि कब आपको कॉलेज ज्वाइन करना है, 14 से लेकर 19 तक। ये राउंड फर्स्ट का है, इसके बाद तुरंत कॉलेज स्टार्ट नहीं होता है, याद रखिए। इसके बाद कॉलेज तुरंत स्टार्ट नहीं होने वाला। जब 14 से लेकर 19 तक ये तो जो राउंड 1 में मिले उनको तो ज्वाइन कर लेंगे वो लोग, लेकिन उसके बाद फिर सेकेंड राउंड, थर्ड राउंड ऐसे राउंड चलते ये कब तक चलने वाला है ऑलमोस्ट, याद रखिए यहाँ पे आप देख सकते हो कि 6 दिसंबर तक ये चलने वाला है, याद रखिए। ये बाकी के डेट्स आप बाद में देखो, ये मैं एक्सप्लेन नहीं करता क्योंकि वैसे भी वो याद नहीं रहेंगे, लेकिन 6 दिसंबर तक ये याद रहे कि स्ट्रे वैकेंसी राउंड तक जो लास्ट राउंड ये दिसंबर तक चलने वाला है। तो इतना सब लंबा प्रोसीजर है ये सब, ये दिसंबर तक ऑलमोस्ट चलेगा ऐसा, ठीक है। इसके बाद याद रहे कि एक सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट आपको याद रखना है कि जो स्टूडेंट्स महाराष्ट्र के नहीं है उनके लिए ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। याद रहे कि जो महाराष्ट्र के स्टूडेंट्स नहीं है उनका, यानी जो अभी काउंसलिंग अगर आपको करना होगा उसमें मैंने बोला कि प्राइवेट के लिए आप कर सकते हो, प्राइवेट कॉलेजेस में आप एडमिशन ले सकते हो, जैसे हड़पसर कॉलेज होगा या फिर कोई भी ऐसे कॉलेज जो समझ लीजिए कि प्राइवेट है, तो उनमें अगर आपको एडमिशन लेना होगा तो कितना फ़ीस यहाँ पे भरना है, तो याद रखिए कि 2000 जो है ये नॉन रिफंडेबल है, याद रखिए, और 50,000 यहाँ पे आपको सिक्योरिटी डिपॉजिट करना है, याद रखिए। ऑल इंडिया काउंसलिंग में आपने जो किया होगा वो अलग है और यहाँ पे अलग है, याद रखिए कि 2000 आपको कंपलसरी भरने हैं। महाराष्ट्र के स्टूडेंट्स के लिए 3000 भरने हैं, लेकिन उनके लिए सिक्योरिटी डिपॉजिट ऐसा कुछ अलग है नहीं। यहाँ पे आपके लिए अगर समझो आप महाराष्ट्र से नहीं हो और आपको ऑल इंडिया काउंसलिंग में आना है, देखो ये AIQ यहाँ पे लिखा है, तो वहाँ पे आपको कितना भरना है पैसा, तो ये जो 2000 और 50,000, 52,000 आपको भरना पड़ेगा, याद रखिए 52,000 आपको भरना पड़ेगा। महाराष्ट्र के लिए स्टूडेंट के लिए जो उनके लिए तो 3,000 ही है, लेकिन जो महाराष्ट्र के बाहर है यानी जो लेकिन महाराष्ट्र में आना चाहते हैं उनके लिए 52,000 यहाँ पे, उसमें 50,000 सिक्योरिटी डिपॉजिट है और नॉन रिफंडेबल फीस है वो 2,000 है, याद रखिए। इसके बाद ऑल इंडिया कोटा का भी सेम डेट है, कि 5 तारीख से स्टार्ट होगा, 10 तारीख तक चलेगा सब चीज़ें। स्टेट मेरिट लिस्ट 10 तारीख को आएगा। फिर याद रखिए पहला राउंड 12 तारीख को समझेगा आपको। फिजिकल ज्वाइनिंग 13 से 18 है, यानी स्टेट वालों का 14 से 19 तक है, याद रखिए ज्वाइनिंग करने का डेट है। लेकिन ऑल इंडिया कोटा में अगर आप आ रहे हो यानी प्राइवेट में महाराष्ट्र में, तो आपका ज्वाइनिंग का डेट है 13 से लेकर 18 तक, 13 अक्टूबर से लेकर 18 अक्टूबर तक। लेकिन ये एक ही दिन का डिफरेंस है, उसमें ज़्यादा कोई डिफरेंस नहीं है। सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट याद रखिए, आपको सभी को याद रखना है कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको वेरिफिकेशन के लिए लेके जाना है। याद रखिए कि डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन प्रोसेस ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। अगर कोई डॉक्यूमेंट्स आपका अगर यहाँ पे आपके ठीक नहीं याद रखिए तो आपका एडमिशन यहाँ पे रिजेक्ट हो जाता है। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे लेके जाने हैं। तो पहला तो है कि ऑनलाइन डाउनलोडेड एप्लीकेशन फॉर्म, यानी आपने जब भी जो NTA के साइट पे आपने जो भरा था, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के टाइम पे आपने जो एग्ज़ाम के लिए एप्लीकेशन फॉर्म भरा था वो वाला फॉर्म, ठीक है। इसके बाद आधार कार्ड या फिर ड्राइविंग लाइसेंस या फिर पैन कार्ड या फिर पासपोर्ट, यानी जो आईडी प्रूफ आपका रहेगा वो इधर वो आधार कार्ड हो या फिर ड्राइविंग लाइसेंस हो या फिर पैन कार्ड हो या फिर पासपोर्ट हो। Then AIPT 2023 का रिजल्ट याद रखिए, रिजल्ट आपको लेके जाना है, रिजल्ट लेके जाना है, उसका कॉपी है। उसके बाद नेशनलिटी सर्टिफिकेट या फिर पासपोर्ट या फिर डोमिसाइल सर्टिफिकेट, ये ऑप्शनल है, याद रखिए कि इधर आप नेशनलिटी सर्टिफिकेट लेके जाओ या फिर पासपोर्ट लेके जाओ या फिर डोमिसाइल सर्टिफिकेट ले जाओ या फिर स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट SSC का यानी 10th का या फिर 12th का, ये सब है। इसके बाद आता है एज। एज के लिए SSC passing certificate के ऊपर या फिर पासपोर्ट के ऊपर आपका बर्थ डेट वगैरह मेंशन होता है, वो आप लेके जा सकते हो, ठीक है। Then इसके बाद फर्स्ट ईयर BMS का मार्कशीट, सेकेंड का, थर्ड का, फोर्थ का, ये तो आपके पास होगा। इसके बाद आता है नेक्स्ट लो BMS degree या फिर पासिंग सर्टिफिकेट। डिग्री और पासिंग सर्टिफिकेट ये ऑप्शनल रखा है, डिग्री या फिर passing certificate. Then internship completion certificate याद रखें, डिग्री और पासिंग सर्टिफिकेट। इसके बाद आता है पासिंग सर्टिफिकेट यानी सॉरी इंटर्नशिप कंप्लीशन सर्टिफिकेट। और नेक्स्ट पॉइंट आता है कि कॉलेज लिविंग सर्टिफिकेट, यानी आप कॉलेज छोड़ रहे हो वो वाला सर्टिफिकेट याद रखें। और SSC HSC वाला तो है ही, लेकिन ये कॉलेज लिविंग सर्टिफिकेट यानी BMS का आप जो कॉलेज छोड़ रहे हो वो वाला सर्टिफिकेट है, कॉलेज लिविंग सर्टिफिकेट। इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट आता है कि MCIM registration, यानी महाराष्ट्र में जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए MCIM registration का सर्टिफिकेट लेगा, या फिर अगर आपके पास रजिस्ट्रेशन नहीं है तो आपने एप्लीकेशन किया होगा रजिस्ट्रेशन के लिए, उसका रिसिप्ट आप लेके जा सकते हो। याद रखिए receipt of application for registration और टू MCIM, याद रखिए ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आपके पास रजिस्ट्रेशन नहीं होगा तो आप रिसिप्ट लेके जाओ। और जो महाराष्ट्र के बाहर के स्टूडेंट है वो आप CCIM का रजिस्ट्रेशन होगा तो लेके जा सकते हैं, या फिर आपके स्टेट काउंसिल का जो भी रजिस्ट्रेशन होगा, कर्नाटक का, गुजरात का, मध्य प्रदेश का, जहाँ का भी आपका रजिस्ट्रेशन होगा वो आपको लेके जाना है। इसके बाद आता है next point EWS certificate, then medical fitness. वो कहाँ पे मिलेगा मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट? जो state counselling का जो ब्रोशर आता है, जो इन्फॉर्मेशन था, वहाँ पे एनेक्सर L में आता है, याद रखिए एनेक्सर L में आपको मिलेगा वो वाला पॉइंट।
जो मेडिकल फिटनेस का है। Then caste certificate, caste validity जो नॉन क्रिमिनल OBC के लिए। Then orphan certificate यहाँ पे लिखा है, लेकिन ऑर्फन के लिए कहीं पे ऐसा रिजर्वेशन तो दिखा नहीं मुझे। Then person with disability यानी PWD certificate and handicap, और लास्ट वाला माइनॉरिटी सर्टिफिकेट। ये सब चीज़ें याद रखिए, इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आप फिर से एक बार वीडियो रिवाइंड करके देखिए कौन कौन सी चीज़ें हैं, ये सब वेरिफिकेशन के लिए लेके जाना याद रखिए। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि डॉक्यूमेंट्स अगर महाराष्ट्र का ऐसा हिस्ट्री है कि अगर आपको डॉक्यूमेंट्स समझ कोई भी प्रॉब्लम हो यहाँ पे, एक दो डॉक्यूमेंट्स अगर नहीं रहेंगे तो आपका एडमिशन तुरंत रिजेक्ट हो जाता है, वो एडजस्ट नहीं करते वहाँ पे, याद रखिए। तो इतने सारे डॉक्यूमेंट्स आपको याद रखने हैं, ठीक है। तो इसमें ऑलमोस्ट हमने काफ़ी सारी चीज़ें कवर कर ली है। तो ये वीडियो एक बार देख लीजिए पूरा, अगर आपको कुछ लगा तो। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है कि state counselling के लिए महाराष्ट्र के स्टूडेंट्स के 3000 है और जो बाहर के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए 52,000 है। थोड़ा ज़्यादा अमाउंट है वहाँ पे, 52,000 इतना ज़्यादा अमाउंट वहाँ पे उन्होंने रखा है ऐसे। तो ठीक है, यहाँ पे हम वीडियो स्टॉप करते हैं।